मन्नी श्री जैवर्धन सिंग जी भारत माता की भारत माता की भारत माता की अच्छा एक बात राणा साब कहना भूल गए थे हलो मानी मुख्यमंत्री जी मेरी विदान साबा को छोटा नाकपूर कहा जाता है हजारों एकड़ों में संत्राक का अत्पादन होता है मेरी मांग है कि मेरी विदान साबा में फूल प्रोसेसिंग का कारखाना खोला जाए बहुत बहुत धन्याद जै जै कमलाद जै जै कबनलाद जै जै कबनलाद आज इस विशाल सभावे यहां पधारे इस प्रदेश के नेता इस प्रदेश के लोगप्रियम मुख्य मंत्री परबादन्य कबनलाद जी मद्यपदे शासन के सिचाई मंत्री आदन्य हुकुम सिंग कराडा जी हमारे मजपे उपस्तित जिनके द्वारा आज 615 करोड का भूमी पुजण किया जा रहा है पीएची मंत्री श्री सुक्देव पांसे जी हमारे प्रदेश के लोगप्रिय उर्जा मंत्री परबादन्य प्रेवत सिंग जी हमारे युवा क्रिशी मंत्री परबादन्य सचेन यादव जी आदन्य अमारे युवा मंत्री आदन्य जीतु पत्वारी जी हमारे बद्धिपदेश शासन के कैमिनेट मंत्री परमादन्य पीसी शर्मा जी, हमारे सुसनेर के शेर और लोगप्रियव इधायक परमादन्य राना विक्रम सिंग जी, आगर जिला कॉंग्रेस के अध्यक्ष परमादन्य बाबूलाल यादव जी, हमारे एनेस्युआ के प्रदेश अध्यक्ष जो बहुती अल्प समय में आप सब के परिवार के सदस बन चुके हैं, मेरे भाई विपिन वांखडे जी, आगर के पूर विधायक आधन्य रामलाल मालवी जी, हमारे पूर पत्यासी राजकुबार गोरे जी, हमारे ब्लॉक कॉंग्रेस के सभी अध्यक्ष और मेरे सामने बिराजे, सुस्नेर, नलखेडा, सोयत कला, बड़ा गाओं, बड़ोद, कानड और आगर से पूरे शेत्र से पधारे, सभी किसान भाईयों को, सभी माता भेनों को मैं परणाम करता हूँ, और मैं आप सब को अर्च करना चाहता हूँ, के जो काम 15 साल में भाश्पा की सरकार नहीं कर पाई, वो काम इस प्रदेश के लोगप्रियब मुख्यमंत्री कमनाजी ने 14 महिनों में करके दिखाया है, लेकिन क्या भाश्पा की सरकार ने एक बार भी किसान का करज माफ किया, कभी नहीं किया, और ये कमलडा जी की सरकार है, हमारे युवा उक्रिशी मंत्री सचिन यादव जी की महनत है, कि आगर जिले में अब तक किसान का करजा एक लाग तक का माफ हो गया था, और आज, आज इस सभा के दौरान, जो किसान जिनका करजा दो लाग तक का था, वो भी आज कमलडा जी माफ करवा रहे हैं, आप वो समय याद करें, जब 4-6 महिने पहले पूरे जिले में अती वर्षा हुई थी, सोयत कला में बाड आई थी, मान्य मुख्य मंत्री कमलडा जी ने आगर जिले में देड़ सो करोड रुपे की मुआबडा राशी दिलवाई, जो भाजपा के सरकार के समय इतनी मुआबडा राशी कभी भी आगर शेत्र को नहीं मिल पाई है, इसके इलावा, जो 615 करोड की योजना का आज भुमी पुजन होगा, पूरे मद्रे पदेश में आगर जिला पहला जिला बनेगा, जिसमें हर गाओं में भी पेजल की विवस्ता नल के माध्यम से हर गाओं को दी जाएगी, ये एक एतिहासिक योजना है, एक एतिहासिक निन्ने है, जिसके लिए हम सब मानिय मुख्य मंत्री कमल्ला जी के आभारी है, कि उन्होंने आगर जिले को इतनी बड़ी सौगात दिये है, जब से सरकार कॉंग्रेस पार्टी की आई है, अकेले आगर जिले में 30 गउसाला इस्तापित हुई है, और इस साल वर्ष 2021 में हम आगर जिले को लगबग 50 नहीं गउसाला दिलवाएंगे, बोलो गाउ माता की, आज जैसे ही मुख्य मंत्री जी आगर पहुचे थे, उन्होंने सब से पहले बैजनात मादेव के दर्शन किये, और उन्हें बैजनात मंदिर के अतरिक दिकास के लिए 5 करोड रुपे आप सब के लिए दिलवाए हैं, तो ये सब इतनी बड़ी सोगाते हैं, जो मान्य मुख्य मंत्री कमल नाजी ने आगर शेत्र को सिरफ एक साल में दी है, अभी तो ये ट्रेलर है, पिक्चर तो अभी बाकी है, और बहुत सारी ऐसी जन्हित की योजनाएं, कॉंग्रिस पार्टी की सरकार, और कमल नाजी के नित्रित्व में आगर शेत्र को मिलेगी, मैं आपका और समय नहीं लेना चाहता हूँ, अभी हमारे अन्य मंत्री भी आपको सम्भोधित करेंगे, लेकिन मैं आप सबको आश्वासन देता हूँ, के आगर शेत्र के विकास के लिए हम कोई कसर नहीं छोडेंगे, कुछ दिन पहले ही हुकुम सिंकरा जी भी आप सबके बीच आये थे, जिसमें उन्होंने पाच नए डैम की गोशना की है, जिनके टेंडर भी लग चुके हैं, साथ में प्रदेश के लोगप्रिय उर्जा मंत्री जी भी आये थे, और लगबग 9 नई ग्रेड, 9 नई सबस्टेशन इस पूरे शेत्र में स्विक्यत कराये हैं, जिससे की बिजली की भी बहतर विवस्ता आप सबको मिलेगी, आप सबने आज यापर पधारे, आप सबको द दिल से आभार, जै हिन, जै भारत!